हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में और फाइनली yes bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स कब आने वाले हैं। ऑफिशियली yes bank की तरफ से डेट आ चुकी है। वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं और देखेंगे कि उस दिन पर्टिकुलरली शेयर में क्या उछाल या फिर गिरावट देखने को मिल सकती है। साथ के साथ कुछ और भी मेजर और इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और यहाँ पे मैंने ऑलरेडी कल विप्रो की जो क्वार्टर थ्री के नंबर्स थे उस पर वीडियो बना दी है, वहाँ पे आपको एक कॉर्पोरेट एक्शन भी देखने को मिला है, वो भी आप जाके देख सकते हो। साथ के साथ दूसरे चैनल पर मैंने कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में बताया है जो कि यहाँ से आपको बहुत ही कम दामों पर अवेलेबल है और रिटर्न्स के मामले में बहुत ही शानदार रिटर्न्स आपको दे सकते हैं, तो वो भी आप checkout कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। तो वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले बात करें तो कल के दिन अगर आप देखोगे तो yes bank में एक ठीक ठाक सा मूवमेंट देखने को मिला था करीबन डेढ़ परसेंट के आसपास का, और शेयर की जो क्लोजिंग हुई वो बीस रुपये से ऊपर की हुई। ये एक अच्छी बात है क्योंकि शेयर आपको उन्नीस रुपये के लेवल पर भी जाते हुए नजर आ रहा था, तो बीस रुपये बीस पैसे पर आपको यहाँ पे आ, कल की क्लोजिंग देखने को मिली है। उन्नीस रुपये नब्बे पर ओपन हुआ था, बीस रुपये तीस पैसे का हाई बनाया था, उन्नीस रुपये पैंसठ पैसे का लो भी बना था। लेकिन ये अच्छी बात है कि अपने हायर साइड के आसपास पे ही यहाँ पे जो क्लोजिंग है वो देखने को मिली। एक बार ओवरऑल रिटर्न हम देख लेते हैं कि अभी तक कितने बना कर दिए हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एक महीने में अगर आप देखो तो सीन थोड़ा सा ख़राब रहा है, सोलह परसेंट के आसपास के नेगेटिव रिटर्न्स रहे हैं। लेकिन पिछले तीन महीने में अभी भी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट के अच्छे रिटर्न्स हैं और पिछले छः महीने में बावन परसेंट के रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और एक साल में भी आपको फोर्टी फोर परसेंट के आसपास के रिटर्न्स मिल रहे हैं। यानी कि ओवरऑल अगर आप देखते हो तो परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी हद तक सुधर चुका है yes bank का। और वो तो आप शेयर के प्राइस से पता चला पाओगे कि बारह रुपये के आसपास ट्रेड करता था, आज के टाइम पे बीस बाईस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, लगभग लगभग अपने दुगने प्राइस पर। अगर हम कल के बारे में बात करें तो देखो यहाँ पे आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि शेयर में वॉल्यूम अभी भी अच्छा खासा आ रहा है, लेकिन अगर हम इसको एक महीने पहले से कंपेयर करते हैं तो ज़रूर कम दिखाई देगा। लेकिन वॉल्यूम टॉपर में नंबर वन पे आपको नज़र आ रहा था yes bank, दूसरे नंबर पर पीएनबी, तीसरे नंबर पे आईआरएफसी और चौथे नंबर पर टाटा स्टील। आईआरएफसी पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, जाके आप देख लो, वहाँ पे बहुत बड़े टारगेट्स निकल के आ रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको रिटर्न्स दिखा दिया, ओवरऑल वॉल्यूम के बारे में बता दिया। अब मैं सबसे पहले आपको ये दिखा देता हूँ कि आखिर जो इनके क्वार्टर थ्री के नंबर्स हैं वो कब आएंगे, इसके बाद आगे की अपडेट पर मैं आपको लेके चलूँगा। yes bank की तरफ से आप देख पा रहे होगे ऑफिशियली नोटिस दिया गया है, डेट वगैरह आपको सारी समझ में आ रही होगी, बारह जनवरी। और यहाँ पे डायरेक्टली बताया गया है कि जो बोर्ड ऑफ मीटिंग होने वाली है वो होगी सैटरडे।
21 जनवरी 2023, यानी कि आपको एक हफ्ता अभी और वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट वीक सैटरडे आपको जो ओवरऑल इनके रिजल्ट्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे 21 जनवरी 2023 को, यानी कि जब रिजल्ट्स आएंगे तो नेक्स्ट वीक पर उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। इस हफ्ते हमें रिजल्ट का कोई भी इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलने वाला है। अब वो तो यहाँ से देखना बाकी होगा कि किस अकॉर्डिंग रिजल्ट्स आएंगे, पहले के कंपैरिजन में क्या चीज़ें रहती हैं और क्या नहीं। आ, पहले के कंपैरिजन में मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊं तो पिछले यहाँ पे आपको सितंबर 2021 लेके सितंबर 2022 तक का सिनेरियो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो रेवेन्यू काफ़ी हद तक इंक्रीज हुआ है। यानी कि अगर आप देखोगे जहां पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ का फिगर था वो छः हज़ार चार सौ इक्यावन, लगभग एक हज़ार करोड़ का रेवेन्यू इंक्रीज हो चुका है पिछले एक साल के अंदर। और वहीं अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो मार्च में आपको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिल रही थी तीन सौ बहत्तर करोड़ की, लेकिन वो थोड़ी सी कम हुई 314 पे। और इस क्वार्टर में तो आपको पता ही है कि जो चीज़ें हुई हैं प्रॉफिटेबिलिटी की वो काफ़ी हद तक कम हो गई, 160 करोड़ पर पहुंच गई है। इसके पीछे का रीज़न आपको जस्ट एक नज़र आया था, क्योंकि इंटरेस्ट इनकम इनकी बढ़ी थी, लोन्स एंड एडवांसेस भी इनके बढ़े थे, डिपॉजिट्स भी इनके इंक्रीज हुए थे, लेकिन बैंक ने यहाँ पे प्रोविजनिंग बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर दी थी, जिसकी वजह से अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो कम हुई। तो ये मैंने आपको बता दिया इनके क्वार्टर थ्री के बारे में अपडेट। अब मैं आपको लेके चलता हूँ, एक यहाँ पे बड़ा डिसीजन लिया गया है इनके सीईओ की तरफ से, वो मैं आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पे पढ़ पा रहे होगे yes bank ने अपनी एफडी की इंटरेस्ट रेट को फिर से बढ़ा दिया है। Private sector bank Yes Bank ने दो करोड़ रुपए से कम के फिक्स्ड डिपॉजिट पर ब्याज दरों को फिर से बढ़ा दिया है। yes bank ने साल की शुरुआत में एफडी पर ब्याज दरों को बढ़ाया था। बैंक की वेबसाइट के मुताबिक नई दरें आज यानी 12 जनवरी से लागू कर दी जाएंगी। बैंक ने 25 महीने वाली एफडी ब्याज दरों की रिवाइज किया है। बैंक अब 25 महीने की एफडी पर आठ फीसदी का ब्याज ऑफर कर रहा है। बहुत अच्छा इंटरेस्ट रेट माना जा रहा है। इससे पहले बैंक 25 महीने की एफडी पर साढ़े सात फीसदी ब्याज दे रहा था। yes bank 35 महीने की एफडी पर सीनियर सिटीजन को 7.75 फीसदी की जगह अब 8.25 की ब्याज दे रहा है। यानी कि अगर आप यहाँ पे एक चीज़ देखो तो कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए, कस्टमर का जो कॉन्फिडेंस है वो रीगेन करने के लिए जो yes bank है वो सारी पॉसिबल चीज़ें यहाँ पे करते हुए नजर आ रहा है। यानी कि आठ परसेंट का अगर आपको इंटरेस्ट रेट एफडी पे मिल रहा है तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा खासा सिनेरियो बनते हुए नजर आ रहा है। अब एक बार टारगेट पर बात कर लेते हैं, फिर जो बाकी की अपडेट्स हैं वो भी हम यहाँ पे बात कर लेंगे।
जो शॉर्ट टर्म में हिसाब बताया जा रहा है उसके हिसाब से अगर आप देखो तो लगभग आपको दुगने प्राइसेस पे जाते हुए नजर आ सकता है, यानी कि चवालीस रुपये तक जा सकता है शेयर। ब्रोकरेज ने कहा है कि yes bank का मैनेजमेंट एसबीआई के कंट्रोल में आने के बाद काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा है। इसके अलावा बैड लोन से निपटने के लिए वित्त मंत्रालय yes bank समेत स्ट्रेस्ड बैंकों की मदद करने जा रहा है। मिड टर्म से लॉन्ग टर्म में अगर हम बात करें तो छत्तीस रुपये से चवालीस रुपये तक ये शेयर जा सकता है। यानी कि जिस अकॉर्डिंग सारी चीज़ें अगर हम कंसीडर करते हैं एआरसी वगैरह या फिर और भी बहुत सारी चीज़ों को कंसीडर करते हैं तो डेफिनेटली यहाँ से जो टारगेट्स है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। थर्टी सिक्स से लेके फोर्टी फोर रुपीज़ तक के टारगेट जो है वो आपको मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म में देखने को मिल जाएंगे। और शेयर अभी बीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, यानी कि लगभग लगभग यहाँ से दो गुना प्राइस जो है वो आने वाले टाइम में आपको देखने को मिल सकता है। अभी मैंने आपको टारगेट बता दिया, अब एक और न्यूज़ है वो भी मैं आपको बताता हूँ। आप यहाँ पे देखो, Russian VTB bank, Russian second largest bank, launches direct payment in rupees in what would boost bilateral trade and investment in a big way. यानी कि अगर आप देखोगे तो रशियन वीटीबी बैंक ने yes bank के साथ डील करी है और अब यहाँ से जो डायरेक्ट पेमेंट होगा वो रुपीज़ में होगा। तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है। अगर आप देखोगे तो yes bank के नज़रिए से काफ़ी अच्छा खासा सिनेरियो जो है वो बनते हुए नज़र आ रहा है। अब अगर हम यहाँ पे शॉर्ट टर्म के बारे में बात करें कि आपको बाइंग कब करनी चाहिए तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखो कि अपने फिफ्टी टू वीक हाई चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे से बीस परसेंट नीचे के प्राइसेस पे अभी ट्रेड करते हुए नज़र आ रहा है। यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप फ्रेश एंट्री लेना चाहते हो yes bank के अंदर साढ़े सत्रह रुपये से लेके उन्नीस रुपये के जो लेवल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव नज़र आते हैं और उस प्राइस पॉइंट पे आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। तो मैंने आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें कवर करके बता दी हैं, इनके Q3 की अपडेट, कब आपको बाइंग करनी चाहिए, क्या टारगेट्स हैं, क्या न्यूज़ है, क्या अपडेट्स है, सारी चीज़ें कवर कर दी हैं। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।